क्या हाल चाल है भाई लोगों? तो आ चुके हैं एक और नए गेम प्ले वीडियो में। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ यार, तुम्हारे साथ भी ऐसे ही होता है जैसे मेरे साथ हो रहा है। मैं जितने भी हॉट ड्रॉप में उतर रहा हूँ उधर बंदे आ ही नहीं रहे, बंदे क्या उधर बॉट भी नहीं आ रहे। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ क्या तुम्हारे साथ भी ऐसे ही होता है, तुम हॉट ड्रॉप में उतरते हो बंदे मारने के लिए पर वहाँ बंदे आते ही नहीं है। बंदे तो छोड़ो, यहाँ पे बॉट भी नहीं आते हैं। तो यहाँ पे जो गन मुझे सबसे पहले मिलती है वही गन लेके सीधे निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि जो अगला हॉट ड्रॉप था वो था मिलिट्री बेस। तो इस हॉट ड्रॉप में बंदे नहीं आए तो मिलिट्री बेस के हॉट ड्रॉप में बंदे जरूर उतरेंगे। वो तो अच्छा हुआ मुझे गाड़ी के सामने यूएमपी मिल जाती, यूएमपी लेते भाई निकलते हैं यहाँ से मिलिट्री बेस के तरफ। और जैसे ही रास्ते में जा रहा था, रास्ते में मुझे एक बंदा स्पॉट होता है जो पहले मुझे बॉट लग रहा था, पर जब मैं उस बंदे को मारने जाता हूँ तो वहाँ पर बंदा ही निकलता है। पहले मैं इसे बॉट समझ रहा था, जब मैं यहाँ पे आया तो इससे पीछे वाले घर में एक गाड़ी देखने को मिली, तो मैं समझ गया ये बंदा ही है, तो इसलिए भाई मैं इसे बॉट की तरह मारने वाला था। क्या पता मैं अगर इसे बॉट की तरह मारता तो ये बंदा मुझे मार जाता। वो तो अच्छा हुआ मुझे इसकी गाड़ी दिख गई थी, पीछे साइड थी, तो मैं समझ गया ये रियल बंदा, और इसे भाई एकदम सावधानी से मारा मैंने इसे। और इसके टीममेट भी आसपास हो सकते थे, पर यहाँ पे कोई मुझे दिखता नहीं है, तो मैं सीधे चले जाता हूँ भाई मिलिट्री बेस। और मिलिट्री बेस में लिटरली देख सकते हैं यहाँ पे बैक टू बैक फाइटें चल रही होती है। जब मैं यहाँ पे फाइट लेने आता हूँ तो बंदे टावर की तरफ से भाई सी बिल्डिंग की तरफ में एक बैक टू बैक फाइट चल रही होती है उनकी। तो मैं पूरा रोटेशन मारते हुए जाता हूँ टावर के ऊपर। ऊपर साइड तो कोई देखने को मिलता नहीं है, पर जो टावर की दूसरी साइड होती है, दूसरी साइड यहाँ पे बंदे कैंप कर रहे होते हैं, और जो सी बिल्डिंग के बंदे होते हैं उनसे भाई फाइट ले रहे होते हैं। तो देखना यहाँ पे क्या ही थर्ड पार्टी करते हैं। तो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई मैं क्राउच करके क्यों चल रहा था। मैं इसलिए चल रहा था क्योंकि मुझे पता था नीचे बंदा है, उसे मेरा साउंड नहीं आएगा, इसलिए मैं क्राउच करके चल रहा था, और बंदे को मेरा लिटरली साउंड भी नहीं आता है। अब बारिश की टीममेट की, तो जैसे मैं नीचे आता तो उसका टीममेट होता है भाई वो ऑलरेडी नॉक पड़ा हुआ होता है। तो यहाँ पे मुझे इसके और टीममेट भी स्पॉट हो जाते हैं, और यहाँ पे एक को नॉक कर देता हूँ। अब बचे हैं सी बिल्डिंग के बंदे जो इन पे थर्ड पार्टी कर रहे होते हैं यहाँ पे, और इसे मारते ही भाई यहाँ पे मेरे कम से कम तीन किल निकल जाते हैं, और जो चौथा किल बच रहा होता है वो यहीं पे मेरे सामने आ जाता है। तो यहाँ पे जिन वाली स्क्वाड को मैंने मारा उसके भाई टीममेट अभी भी सी बिल्डिंग की तरफ को है। तो यहाँ पे मैं ई एस पी ला के देखता हूँ कि बंदे कहाँ कैम्प कर रहे हैं, क्योंकि ये ई एस पी बहुत सही चीज़ है दोस्तों। अगर मैं खुले से जाऊँगा तो बंदे देखना मुझे क्या ही पेलेंगे, और उनकी लोकेशन देखना भाई वो कहाँ पे टी पी पी ले रहे हैं। एक बंदा छत पे है और एक बंदा कमरे के साइड। तो देख सकते हैं दोनों खिड़की के साइड है, दोनों बहुत हार्ड टी पी पी ले हुए हैं। तो मैं सीधे इस एंगल से बिल्कुल नहीं जाऊँगा और सीधे फ्लैंक करके जाऊँगा उन बंदों पर रश करने।
तो इतने में वो बंदा मौसम भी मारता है मेरे, पर मैं जहाँ पे जब फ्लैंक करके आता हूँ तो एक बंदा मुझे स्पॉट हो जाता है। देखना यहाँ पे मैं ई जब ट्राई कर रहा था तो वो बंदा मुझे सीढ़ी पे दिखता है और वो बंदा भाई लिटरली यहाँ पे सीढ़ी पे पेटी लूट रहा होता है। पेटी लूटते लूटते इसकी पेटी बनने वाली है। अब बार इसकी टीममेट की, तो यहाँ पे मैं एक ई फेंक देता हूँ और उस ई में वो बंदा भाई बिल्कुल भी नहीं आता जो इसका टीममेट होता है। तो मैंने सोचा वो भाई दूसरी सी बिल्डिंग में होगा। और यहाँ पे मैं जब सारी चीज़ें लूटता हूँ तो मुझे उस बंदे की जो फुट स्टेप होता है वो नीचे वाली बिल्डिंग से आ रहे होते हैं। और यहाँ पे मैं दोबारा ई एस पी फेंक के भाई छत में चढ़ जाता हूँ। छत पे तो नहीं, ये विंडो पे चढ़ जाता हूँ। और बंदे की इतनी गलत टाइमिंग होती है, जो मैंने ई एस पी यूज़ करा था उससे मुझे इसकी लोकेशन पता चल जाती है। लोकेशन पता करने के बाद भाई एक सिंगल तो इसे दो हेडशॉट पड़ते हैं और ये बंदा इतनी जल्दी लॉबी पहुंचा होगा कि इससे भी पता नहीं चला होगा कि ये कितने जल्दी लॉबी पहुंच गया। तो यहाँ पे मेरा सब था, क्लोज रेंज था, लॉन्ग रेंज था और सिक्स एक्स था लॉन्ग रेंज के लिए। तो और क्लोज रेंज के लिए एक ही थी। तो अब निकलता है भाई यहाँ से, क्योंकि मिलिट्री बेस के जितने बंदे थे वो सब क्लियर हो चुके हैं। अब सीधे निकलते हैं यहाँ पे भाई मिलिट्री बेस से निकलते हुए जाते हैं सीधे ब्रिज में। तो ब्रिज में बहुत ही तगड़ा स्कैम हुआ होता है। मैं सामने गाड़ी देखता हूँ और गाड़ी देखते ही मैं समझ जाता हूँ कि यहाँ पे भी बंदे हैं। तो इस बंदे को नॉक करते सबसे पहले मैं हेल्थ मारता हूँ, क्योंकि मैं समझ गया अगर इसके और बंदे भी होंगे तो मेरी हेल्थ वैसे जा ही रही है और जोन भी बहुत गंदा काट रहा है। तो मैं यहाँ पे आराम से क्राउच करके पूरी हेल्थ फुल करता हूँ और इतने में वो बंदा भाई यहाँ से नीचे कूद गया और उसका किल मुझे मिल जाता है। और जो इसका टीममेट था भाई वो लिटरली पीछे तक मुड़ा तक नहीं, इसका जो टीममेट था वो नॉक फिनिश होके भी भाई पानी में कूद गया और उसका जो टीममेट है वो सीधे जोन पे भाग रहा है। उसे अपने टीममेट की कोई भी ज़रूरत पड़ी नहीं है। तो मेरे ख्याल से ये इस टीम का रैंडम बंदा होगा। तो मैं समझ गया इसके और बंदे भी हो सकते हैं। तो आप देखना भाई यहाँ पे क्या ही गाड़ी चलाता हूँ मैं। लिटरली वो बंदा भाई एम के का भाई गन का जो रिकॉइल कंट्रोल करने के लिए वो ड्रॉप शॉट मारता है ड्रॉप में स्कोप खोल के, पर भाई उसकी एमओ मुझे ज़्यादा पड़ती नहीं है, बस गाड़ी बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है। और इनका ई एस पी मैं फोड़ देता हूँ, मेरी बारी है मेरा ई एस पी यूज़ करने का, क्योंकि यहाँ पे जो बचे अब दो बंदे बचे होंगे। जैसे ई एस पी में बंदा स्पॉट होता है तो एक ही दो तीन हेडशॉट पड़ते हैं इसे और ये बंदा नॉक हो जाता है। तो इस बंदे को मैं फिनिश नहीं करता क्योंकि इसका एक टीममेट भी और बचा था। अगर टीममेट आसपास ही होगा तो ये जरूर रिवाइव देगा। और इतने में ही भाई इसका टीममेट बड़ा हरामी होता है और वो भाई कवर से भी निकलता नहीं है, तो मैंने इसके टीममेट को मार दिया। तो वो बंदा देखो भाई टीपीपी कहाँ ले रहा है, इतनी तगड़ी टीपीपी ले रहा है कि इसकी आधी बॉडी का पोर्शन मुझे पूरा दिख जाता है और मैं इसे काफ़ी इजीली हेडशॉट मार के उसके टीममेट के तरफ से भी लॉबी पहुँचा देता हूँ। तो मुझे इस बंदे की लूट चाहिए थी क्योंकि इसके पास थी भाई एम के, क्लोज रेंज की मतलब सबसे पावरफुल गन है एम के। तो मैं इस बंदे से एम के उठा लेता हूँ यहाँ पे, फिर निकलते हैं बंदों पे रस करने।
और एम के उठाते ही जब इसके दूसरे टीममेट के पास जाता हूँ भाई, उसके बाद लिटरली फ्लेयर गन होती है। और इस पूरे गेम प्ले के अंदर भाई मैं फ्लेयर गन चलाना भूल जाता हूँ। देखना है पूरा गेम प्ले देखना, मैं कन्फ्यूज हो जाता हूँ कि मेरे पास फ्लेयर गन है या फिर नहीं। तो सीधे अब यहाँ पे आते हैं अपार्टमेंट की तरफ, और अपार्टमेंट की फाइट हर बार की तरह मुझे काफ़ी बेकार लगती है, क्योंकि अपार्टमेंट फाइट मैं बिल्कुल ले ही नहीं पाता हूँ। पर इस वाली फाइट काफ़ी अमेजिंग फाइट देखने को मिलेगी, क्योंकि इस वाली फाइट में मैं दो जो ये अपार्टमेंट की फाइट है उसे पूरा क्लियर कर लेता हूँ। अब देखना बंदे ऊपर साइड है वो नीचे मौली मार देते कि मैं उन पर रस नहीं कर पाऊँगा, और इतने में एक बंदा नीचे कूद जाता है और मेरे पे अंधा रस कर देता है, जिससे भाई मैं नॉक फिनिश एक साथ डालूंगा। इतने में दूसरा बंदा भी चढ़ता है, उसे भी काफ़ी इजीली एम के से भाई मैं मार देता हूँ। अब बारी है एम के रिलोड करने की और लास्ट बंदे को पेलने की। तो भाई एम के जैसी पावरफुल गन भाई pubg में आपको देखने को मिलेगी नहीं, क्योंकि अगर वन we one fight लेनी है, अगर आपके हाथ में एम के है तो आप बंदे के पाँव में मारो चाहे सर में मारो, बंदा काफ़ी इजीली नॉक फिनिश हो जाएगा। तो यहाँ पे अब इन बंदों को भाई पेटी बनाने के बाद निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि बंदे बचे थे कम और किल भी मेरे उतने कुछ खास हो नहीं रहे थे। तो देखना भाई, अगर <laughs> कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि ये बेफालतू की टिप्स एंड ट्रिक कौन यूज़ करता है। तो मैं अपनी हेल्थ मारने के बाद इधर आता हूँ, देखना चूहे बिल्ली का खेल चल रहा होता है यहाँ पे बड़ी गाड़ी के पीछे बग्गी पड़ी होती है, पर मेरा स्प्रे इस बार इतना अच्छा ट्रांसफ़र होता नहीं है, तो यहाँ पे बस उसे थोड़ी बहुत एमओ कनेक्ट होती है उस बग्गी वाले बंदे को, जिसे मैं दोबारा डैमेज कर देता हूँ। अब बारी इन बंदों को नॉक फिनिश करने की, और इतने में देखना यहाँ पे भाई एक काफ़ी तगड़ा स्कैम होने वाला है और सरप्राइज़ भी देखने को मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे ई एस पी फेंका और मुझे लोकेशन पता चल जाती है, पहला बंदा नॉक, और जैसे मैं क्राउच करता हूँ भाई यहाँ पे मुझे दूसरे साइड से पड़ने लग जाती है। तो मैं समझ गया यहाँ पे बहुत ही गंदी थर्ड पार्टी होगी, तो इसलिए मैं कवर में आता हूँ और गाड़ी गाड़ी लेके यहाँ से मैं रोटेशन लेता हूँ और काफ़ी अच्छी कवर ढूंढता हूँ। तो यहाँ पे मुझे एक बहुत ही बढ़िया कवर देखने को मिलता है, तो इस वाले कवर पे मैं आ जाता हूँ और यहाँ से स्पॉट करने की कोशिश करता हूँ कि बंदे कहाँ पे हैं। तो भाई स्मोक में बंदे होते हैं तो मैं एम के से ट्राई करता हूँ, पर यहाँ पे बिल्कुल भी फ़ायदा होता नहीं है एम के से। बस एक दो बुलेट कनेक्ट हो रहे थे, उसके बाद बंदे दोबारा स्मोक में चले जा रहे थे। और मुझे एक साउंड पीछे की तरफ से आता है जो बग्गी का साउंड होता है, पर वो बग्गी वाला बंदा बड़ा हरामी बंदा होता है, वो यहाँ से निकल जाता है। तो वो काफ़ी अच्छा मेरे साथ थर्ड पार्टी कर सकता था, पर वो बग्गी वाला यहाँ से निकल जाता है। अब बारी सामने वाले बंदों पे ई एस पी करता हूँ। पहला बंदा स्पॉट होता है, पहले वाले बंदे को मार के भाई मैं पीछे निकलता हूँ, क्योंकि वो बंदा मेरे ऊपर काफ़ी इजीली नेट मार सकता है। जैसे पीछे जा रहा था तो मैं यहाँ पे अटक जाता हूँ।
और अटकते अटकते वो बंदा भाई अपने टीममेट को रिवाइव देने जा रहा था। वो तो अच्छा यहाँ पे मेरा पीक वाला ग्लिच हो रहा था भाई, पीक के साथ स्कोप वाला बटन दब ही नहीं रहा था। कम से कम चौथी बार ट्राई करा तो तब जाके पीक वाला बटन दबा। तो जैसे पीक वाला बटन दबा तो ये बंदा भाई यहाँ से फायर दे देता है और यही गलती कर देता है। देखना इसके साथ क्या ही स्कैम करता हूँ मैं। तो पहले गाड़ी से कूदा, वो बाहर अभी भी निकल नहीं रहा है। तो यहाँ पे मैं फेक गाड़ी चलाने का ट्राई करता हूँ और जैसे मैं फेक गाड़ी चलाता हूँ वो बंदा भाई गाड़ी में मारने लग जाता है और मैं उतर के काफ़ी ईजिली से हेडशॉट दे देता हूँ, लॉबी पहुँचा देता हूँ। और देख सकते हो इसी गेम प्ले के अंदर ही यहाँ पे दोबारा मेरा ग्लिच हो जाता है पीक वाला बटन के साथ। स्कोप वाला बटन बिल्कुल भी दब नहीं रहा होता, तो यहाँ पे दूसरी या तीसरी बार ये बटन दबता है। तो यहाँ पे बचे थे अब लास्ट में दो ही बंदे, जिसमें से एक बंदे की मुझे गाड़ी दिख जाती है यहाँ पे, जिसे काफ़ी इजीली मैं मार देता हूँ और मेरी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा डैमेज थी तो मैं इस की गाड़ी ले लेता हूँ इस बंदे की। और जैसे ही गाड़ी लेके जोन में जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे बग्गी वाला बंदा दिख जाता है, जो भाई क्या ही लेटा होता है यहाँ पे। तो ये एकदम खुले में लेटा हुआ था और इसकी पेटी काफ़ी ईजिली बन जाती है। अगर आज का गेम प्ले आपको अच्छा लगा तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।